देखिए क्वेश्चन देखते हैं, मैक्सिमा मिनिमा का क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है? The maximum slope of the curve. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, क्या मिस्टेक हो सकती है समझिए। पहले तो ये ध्यान रखिए, इसमें पूछा है मैक्सिमम स्लोप, यानी स्लोप जो है वो ऑब्जेक्ट फंक्शन है। जब आप इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपको मिलेगा minus three x square plus six x plus nine. आप बाय मिस्टेकन इसको जीरो से इक्वेट मत कर दीजिए, क्योंकि ये है स्लोप और इसके मैक्सिमम की बात कर रहे हैं, यानी आपके लिए ऑब्जेक्ट फंक्शन एक तरह से ये हो गया, आप ऐसा सोच सकते हैं। मैक्सिमम मिनिमा जिसका निकालना होता है उसको ऑब्जेक्ट फंक्शन कहा जाता है। तो आपने लिखा ये एफ, अब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपको सही आंसर मिलेगा। तो अक्सर बच्चे गड़बड़ क्या करते हैं कि इसको जीरो से इक्वेट कर देते हैं, ये नहीं करना है। अब जब आपने इसको जीरो से इक्वेट किया तो आपको मिला एक्स वन, और ये एक्स वन इसमें ही रखना है स्लोप में, ये स्लोप है क्योंकि, तो आपने रखा तो minus three plus six plus nine and this equal to twelve. तो मैक्सिमम स्लोप आया इस कर्व का ट्वेल्व। ध्यान रखने वाली बात यह कि इसको जीरो से इक्वेट नहीं करना है, क्योंकि dy by D x का मतलब ही स्लोप होता है।